हम नहीं करें, हमने डेवलपमेंट किया। आंकड़े हमको बता रहे हैं कि हमने क्या डेवलपमेंट किया है।
हम लोग अपना बहुत सारा सब जॉब छोड़ के इसको देश सेवा के लिए ही आए थे।
भारत की यदि ये कामना है कि हमें विश्व गुरु बनना है तो गुरुओं को तो आप संरक्षण करेंगे ना। अब गुरु ही नहीं संरक्षित होंगे तो विश्व गुरु की कामना हम कहाँ से कर सकते हैं? सिंपल सी बात है।
अगर ये TEQIP फैकल्टीज उन उन कॉलेजेस में नहीं रहेंगे तो सात का तो भविष्य, सात कॉलेज के बच्चों का भविष्य तो बिगड़ेगा ही, वो नए कॉलेजेस के बच्चों का भी भविष्य बिगड़ेगा जो नए खोले गए हैं और सेम कैंपस में रन हो रहे हैं।
कि ये जो शिक्षक हैं वो गुणवत्ता सुधार भी उन इंस्टीट्यूट का कर रहे हैं जो अब से पहले पिछड़े हुए कहलाए जाते हैं। पिछड़े हुए राज्य में पिछड़े हुए इंस्टीट्यूट के अंदर ये कार्यरत हैं। ये मिनिस्ट्री ऑफ mhrd है जो अब आजकल शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार का, उसकी प्रेस नोट है, उसमें से मैं कुछ बिंदु पढ़ के बता रहा हूँ कि ये जो फैकल्टीज हैं इनमें से 24% फैकल्टीज पीएचडी होल्डर्स थे उस समय, और साथ में उन्होंने लिखा है कि ये उन इंस्टीट्यूट में जा रहे हैं जहाँ पे पहले से जो कार्यरत शिक्षक हैं उनमें कोई भी पीएचडी नहीं है या फिर रेयरली कोई पीएचडी है। दूसरी चीज़ इसमें कहा गया कि पैन इंडिया सिलेक्शन किया गया, पूरे इंडिया में से सिलेक्शन हुआ है, तो 369 डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ 26 स्टेट्स के लोग यहाँ पे हैं जो सेलेक्ट हुए हैं, वो 12 स्टेट्स में जाके वहाँ पे वर्क करेंगे जो अति पिछड़ा क्षेत्र है। यहाँ पे पूरा इनकी क्वालिफिकेशन पीएचडी एमटेक जो है IIT, NIT, ISER, triple IT से है, वो भी इसमें मेंशन है। This is press release in 2018 when we got selected. So ma'am they are working. और उसके बाद में अब जो प्रेस रिलीज हैं वो भी बताती हैं, जो आंकड़े हैं सरकारी आंकड़े हैं वो बताते हैं। हम नहीं करें, हमने डेवलपमेंट किया। आंकड़े हमको बता रहे हैं कि हमने क्या डेवलपमेंट किया है। बच्चों को हम देखते हैं जिनको गेट के नाम से पता भी नहीं था, रूबरू नहीं थे, वो बच्चे आज गेट सेलेक्ट सिलेक्शन ले रहे हैं, IITs NITs में पहुंच रहे हैं। हम IIT NITs में पहुंच के आज हम अगर बेरोजगार हो रहे हैं।
mhrd ने तो खुद इसका बहुत ज़्यादा इसका समर्थन किया था और बहुत ज़्यादा इसका मनोबल भी बढ़ाया था। जिस चीज़ की आप जिक्र कर रहे हैं गेट का, इसका स्टूडेंट्स भी कहीं ना कहीं कहते हैं कि अब हम समझ पाए हैं क्योंकि इन स्टूडेंट, इन teachers की बदौलत हम वो स्टूडेंट्स बन पाए हैं जो इस चीज़ को समझ रहे हैं।
मैम वो तो समझ पाए, लेकिन मैं उन स्टूडेंट्स का जिक्र करना चाहूँगा जो इस समय फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में जिन्होंने अभी नया प्रवेश लिया है, वो भी कोरोना के चक्कर में, जिनकी पढ़ाई अभी स्टार्ट हुई है, वो तो बीच मझधार में रह जाएंगे। वो तो हमारी बदौलत इतने लोगों को देख करके एडमिशन लिया और वहाँ आएंगे तो उनको मिलेंगे नहीं शिक्षक, तो वो कैसे पढ़ पाएंगे। मेरे खुद के इंस्टीट्यूट की बात करूँ, वहाँ पे मेरे को इंस्टीट्यूट में 14 फैकल्टी रिक्वायर्ड है सिविल डिपार्टमेंट में, 9 फैकल्टी हम हैं, 3 वहाँ पे ऑलरेडी वर्क है, ऑलरेडी 2 फैकल्टी कम है हमारे होते हुए। 9 अगर हम चले जाएंगे, first year to final year 4 class होती है जो एक साथ होती है, 4 क्लास में 3 टीचर कैसे पढ़ाएंगे?
लगभग हर सेमेस्टर में छः सब्जेक्ट होते हैं, अगर चार से गुणा करें तो छः चौका चौबीस सब्जेक्ट हो गए। तीन फैकल्टी चौबीस सब्जेक्ट कैसे पढ़ा पाएंगे?
बहुत मुश्किल है और मझधार में कहीं ना कहीं नैया जो है वो रह सकती है और मझधार में नैया रहेगी तो डूबेगी, ये भी कहना वाजिब होगा।
ये ग्लोबल एक्सपोजर जो है स्टूडेंट्स को ये TEQIP faculties ही दिला रही है, क्योंकि ये इन लोगों ने ऐसे जगह से पढ़ाई किया है, हम लोगों ने ऐसे जगह से पढ़ाई किया है जो हम लोगों ने देखा है कि क्या टेक्नोलॉजी है, what is the requirement, future का क्या रिक्वायरमेंट है। और यदि हम ही नहीं रह पाएंगे तो ऑब्वियसली that will be मतलब एक बहुत बड़ा एक डिवास्टेशन है।
एक्चुअली क्या है, जब ये TEQIP project आया था तो जैसे ये तीन फेज में आ चुका है, TEQIP one, TEQIP two, TEQIP three. TEQIP three बाकी TEQIP से इसलिए अलग था क्योंकि ना पहले ये सोचा गया था कि अगर टेक्निकल एजुकेशन की क्वालिटी अगर इम्प्रूव करनी है तो या तो क्लासेस को स्मार्ट रूम बना दिया जाए, पूरा डिजिटल कर दिया जाए, लेकिन फिर भी अगर फैकल्टी अच्छे नहीं होंगे तो शायद ये सब अधूरा रह जाएगा। तो TEQIP III में ये लाया गया कि क्यों ना हम अच्छे फैकल्टी चाहिए तो IIT NIT से लाया जाए। अब उनका जैसा mhrd का कहना था उस समय कि फैकल्टी भी क्यों आएगा, IIT NIT के प्रोफेसर या पढ़े हुए लोग क्यों आएंगे, अच्छी सैलरी दिया जाए उनको। देश सेवा का जो प्रेम है ना, अगर ऐसे राज्यों में जाया जाए तो हम लोग अपना बहुत सारा सब जॉब छोड़ के इसको देश सेवा के लिए ही आए थे। और आज आ, इसका हम लोगों को मतलब तीन साल बाद ऐसा परिणाम मिल रहा है कि हम शायद अब बेरोजगार की कंडीशन में अच्छी आ, मतलब जो हमको गवर्नमेंट से चाहिए कि उनका एक विजन है एजुकेशन को अच्छा करना, वो शायद अब नहीं हो।
एक बात एक बात सिंपल सी बात है मैम, आप सोचो कि कोई भी फिजिकल रिसोर्स है जब हम किसी चीज जगह देते हैं, इंस्टीट्यूट को हम देते हैं, तो उसको मेंटेन करने के लिए human resource should be there.
हाँ।
और ह्यूमन रिसोर्स को ही आप वहाँ से निकाल देते हैं, यदि वही नहीं रहता है <coughs> तो उसका यूटिलिटी ही नहीं है। और भारत की यदि ये कामना है कि हमें विश्वगुरु बनना है तो गुरुओं को तो आप संरक्षण करेंगे ना। अब गुरु ही नहीं संरक्षित होंगे तो विश्वगुरु की कामना हम कहाँ से कर सकते हैं?
मैडम एक्चुअली हुआ यह है कि जो भी शुरुआत हुई है टेक्निकल एजुकेशन की, वो तो बहुत पहले हुई, लेकिन बिहार के जो सातों कॉलेज है, हम बिहार से हैं, सातों कॉलेज में जो एजुकेशन, टेक्निकल एजुकेशन का सूरज निकला वो हम ही से निकला, क्योंकि वहाँ पे जैसा एजुकेशन चालू था वो तो एक एकेडमी या आज भी ऐसी स्थिति है जहाँ पे TEQIP नहीं है, लोग खाली आके बैठ रहे हैं, चले जा रहे हैं, वहाँ पे एजुकेशन से कोई मतलब नहीं है।
सिंपल सी बात है।
और जैसा कि इन्होंने भी कहा कि ये सात कॉलेज ही आइडियल बन पाए हैं लोगों के नज़रों में, और उसी के बेस पे यहाँ पे न्यू जनरेशन जो है, जो अभी फर्स्ट ईयर में या सेकंड ईयर में है, उनके यहाँ पे आने को प्रेरित किया गया या फिर वो आए हुए हैं, यही सब इंफ्रास्ट्रक्चर देखते हुए, एजुकेशनल क्वालिटी देखते हुए। लेकिन आज भी ऐसा है कि बिहार गवर्नमेंट के पास कोई भी एक प्लान नहीं है कि भाई ये जाने के बाद क्या हम करें।
इवन यहाँ तक कि जो भी लैब सेटअप हुआ है मैडम 41 लैब हमारे कॉलेज में सेटअप किया गया खाली TEQIP Faculty की वजह से। With documentation I can prove that no one has taken those who are regular faculty, they have not taken the initiative. We have run behind the TEQIP coordinator and principal to set up all the labs. Hydrology lab जो है वो पूरे बिहार में हमारे ही कॉलेज में है, जो IIT रुड़की के बाद है। तो ऐसा जिनका इन्वॉल्वमेंट ही नहीं रहा, जिन्होंने वो टेस्ट ही नहीं किया, अब वैसे ही हाथों में अगर ये सब जा रहा है, और वो भी कहाँ पढ़ाने में इंटरेस्टेड है, वो भी कहाँ कुछ देने में इंटरेस्टेड है, ऐसे इसमें अगर गवर्नमेंट नहीं सोचेगी तो ये पूरे पीढ़ी का जहाँ अपन जाना चाहते हैं, हमें नहीं लगता है कि वहाँ पे पूछ सके। दूसरी बात और है सर कि खाली एजुकेशनल सिस्टम नहीं, मैं खुद उन्नत भारत अभियान के कोऑर्डिनेटर हूँ, जो आपको भी पता है, एमओई का एक बड़ा अच्छा प्रोग्राम है IIT दिल्ली का, उसमें हमने भी पांच गांव एडॉप्ट किए, शायद और भी है यहाँ पे, ठीक है।
मैं मेरे कॉलेज से मैं हूँ।
बहुत लोग ऐसे हैं जिन्होंने अडॉप्ट किए पाँच पाँच गांव और बहुत बेहतर तरीके से उसे चला भी रहे हैं हर हर चीज़ में।
अब हम वहाँ पे पूरा सेटअप बना रहे हैं। इवन हम वहाँ पे विजिट किए मैडम, वहाँ का ये जो है प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करते हुए वहाँ पे अब एजुकेशनल सिस्टम कैसा स्ट्रेंथन किया जाए, हम उन टीचर को तो नहीं बोल सकते, लेकिन हमारे बच्चे वहाँ पे जाके पढ़ाएंगे, ये भी हम इम्पैक्ट वहाँ पे डाल रहे हैं। हमें नहीं लगता है मैडम कि जो वहाँ पे एग्जिस्टिंग फैकल्टी है रेगुलर, और गेस्ट का तो वादा ही नहीं है, लेकिन क्या वो सही में कर पाएंगे, उसको जस्टिस दे पाएंगे, हमें नहीं लगता। इस स्थिति में हमें हटाना, हम हमारे लिए ही नहीं बोल रहे हैं, हम तो हमारे स्टमक के लिए बोल ही रहे हैं, हमारे फैमिली के लिए बोल ही रहे हैं, लेकिन समाज के लिए भी हमें नहीं लगता है कि हमारे से अच्छा कोई ऑप्शन इनके।
देखिए, प्रॉब्लम सिर्फ स्टमक या पेट की नहीं है, प्रॉब्लम है उन स्टूडेंट्स की जिन स्टूडेंट्स पर आपको लाकर रखा गया था ताकि आप लोग उन्हें पढ़ाएं और वो देश का नाम रोशन करें और अपना भी और अपने परिवार का भी और आप लोगों का भी। ये बहुत बड़ी बात है। आप क्या कहेंगे?
मैम, मैं बिहार से आया हूँ। L N J P I T Chhapra में मैं कार्यरत हूँ as a TEQIP faculty. Two thousand eighteen में हमारी ज्वाइनिंग हुई थी जनवरी में। अ, बिहार सरकार ने 19 नए कॉलेज 2019 में खोले और उन जो नए कॉलेजेस खोले गए हैं उसमें से मैक्सिमम कॉलेज जो हैं वो TEQIP कैंपस में ही चलते हैं, मतलब उन कॉलेजेस में चलते हैं जहाँ TEQIP फैकल्टीज़ हैं। मतलब सरकार को भी पता है कि TEQIP का क्या इम्पोर्टेंस है। हम लोग तो केवल सात कॉलेजेस के लिए भेजे गए।
लेकिन उस समय जब ये कॉलेजेस खोले गए थे तो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक उससे खोले गए थे क्योंकि उस टाइम लोकसभा चुनाव थे।
मैम, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का एक महत्वाकांक्षी योजना है, सात निश्चय योजना, और उसके तहत ही ये था कि सारे डिस्ट्रिक्ट में एक एक इंजीनियरिंग कॉलेजेस खोले जाएंगे। That was a very good initiative we can say. पर क्या है, केवल कॉलेज खोल देने से तो काम नहीं चलेगा मैम, वहाँ पे फैकल्टीज़ होने चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए। और उन्होंने क्या किया, शुरुआत में जो सात इंजीनियरिंग कॉलेज है बिहार में जिसमें TEQIP फैकल्टीज़ हैं, उसी में ही दो दो तीन तीन नए कॉलेजेस को उन्होंने रन किया, ताकि उन्हें पता था कि ये यंग, यंग TEQIP फैकल्टीज जो हैं उनको भी आसानी से पढ़ाएंगे, और हमने बखूबी उनको पढ़ाया और अभी तक पढ़ा रहे हैं। तो जब काम लेना था, हम तो केवल सात इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए गए थे, लेकिन हम 21 इंजीनियरिंग कॉलेजेस के कामों को कर रहे थे। दूसरी बात एक और मैं कहना चाहूँगा, because along with the TEQIP faculties also, वहाँ पे जो सपोर्टिंग स्टाफ है उनकी भी भारी कमी है। तो कुछ भी कराना हुआ, वो क्यों, वो हमें कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज कराना हुआ या फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराना हुआ, वो क्यों ना हमें एक क्लास फोर्थ ग्रेड का काम हो, एक टेबल इधर से उधर ले जाना, वो सारा काम करते हुए और पूरी एग्जीक्यूशन हमने कराया हुआ है बच्चों के डेवलपमेंट के लिए, फैकल्टी के कटिंग एज टेक्नोलॉजीज़ में उनका क्या योगदान हो सकता है उसके लिए। तो ये सारा काम हमने कराया और ये सबने हमें अप्रिसिएट किया है। वो आपके स्टेट स्टीयरिंग कमेटी के मेंबर्स हों, नेशनल स्टीयरिंग कमेटी के मेंबर्स हों। और एक और मैं बात बताना चाहूँगा आपको, बिकॉज बिहार में जो अड़तीस इंजीनियरिंग कॉलेज खोले गए हैं, सभी ज़िलों में इंजीनियरिंग कॉलेज खोले गए हैं, उसमें बच्चों का एडमिशन बढ़ा है, क्योंकि उन्हें पता था कि यहाँ TEQIP फैकल्टीज़ हैं और उस हमारे ही दम पे उन्होंने एडमिशन लिया कि ताकि हमारा भविष्य यहाँ से भी बन सकता है। लेकिन अगर ये TEQIP फैकल्टीज़ उन उन कॉलेजेस में नहीं रहेंगे तो सात का तो भविष्य, सात कॉलेज के बच्चों का भविष्य तो बिगड़ेगा ही, वो नए कॉलेजेस के बच्चों का भी भविष्य बिगड़ेगा जो नए खोले गए हैं और सेम कैंपस में रन हो रहे हैं मैम। तो मैं यही कहना चाहूँगा, सरकार से हमारी यही गुहार है, क्योंकि अगर आप आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं तो बिना टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी के आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं। Without tech enable society we can not even imagine about the Atmanirbhar Bharat. तो हमारा उसमें बहुत सारा योगदान हो सकता है। सरकार जिस तरह से हमें यूज करना चाहती है यूज कर सकती है। टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में यूज करना चाहे उसके इन्हांसमेंट के लिए हम लोग कर सकते हैं, हम रिसर्च में यूज करना चाहे उसके लिए यूज कर सकते हैं। लोकल लेवल पे हमने ये भी इनिशिएटिव, मेरे साथी ने जैसा बताया प्रोफेसर अमूल बोटे सर ने, कि हम जैसा कि पांच गांव हमने चूज किया है, उसमें क्या प्रॉब्लम्स हैं, उसको कैसे हम अपने टेक्नोलॉजी की मदद से उसको हम लोग उसको चेंज कर सकते हैं, उन प्रॉब्लम को हम लोग सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो ये सारे काम भी ये TEQIP फैकल्टीज कर रहे हैं। तो हमने अपना पूरा प्रयास दिया है तीन साल में ताकि उन बच्चों का भविष्य बदल सकें, वहाँ उन कॉलेजेस में एक नए तरह की ऊर्जा ला सकें। सारे प्रयास हमने किया हुआ है। अब हमें ये गुहार है अपने शिक्षा मंत्रालय से, अपने स्टेट के माननीय मुख्यमंत्री जी से कि हमारे बारे में सोचें ताकि उन बच्चों का भविष्य सुरक्षित हो सके, हमारा भी भविष्य सुरक्षित हो सके।
जो रिसर्च कल्चर है, जो रिसर्च कल्चर यहाँ पे बिहार के सातों कॉलेज में नहीं था, वो भी हमने डेवलप किया। साथ ही साथ बच्चों को भी प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व कराया और उसका फंडिंग मैडम हर कॉलेज में लगभग एक से डेढ़ करोड़ रुपए का हुआ। वो एडिशनल फंड आके हमारे बेस पे हमने नई लैब या तो डेवलप की या फिर पहली पुरानी लैब उसको मॉडर्नाइज किया ताकि बच्चों को उसका बेनिफिट हो। आज अगर हमारे कॉलेज में अगर आप आके देखोगे तो लैंग्वेज लैब जो है, जिसके हम प्रोफेसर इंचार्ज है, इंग्लिश के फैकल्टी भी है, तो ये एक शानदार लैंग्वेज लैब जो NIT IIT के स्तर से हमने बनाई हुई है, हर चीज़ वहाँ पे आके आपको मिल सकता है। हमें भी दुख होगा कि अगर हमने इतना दिया और उसका यूटिलाइजेशन प्रॉपर नहीं हुआ तो ये बड़ा दुखद बात हमारे लिए भी रहेगा। यही विनती के साथ हम यहाँ पे रुकेंगे कि गवर्नमेंट ने ये सब चीज़ें ध्यान में लेते हुए हमें वहीं पे सर्विंग करने का मौका दिया जाए या फिर कहीं और भी डिप्यूट किया, कोई इशू नहीं है। हम हमारा एनर्जी वैसा ही डालेंगे जिसका कि समाज को हमें भी देना है और समाज को हमसे भी लेना है।
मैम, एक और वाक्य मैं याद दिलाना चाहूँगा, शिक्षा मंत्री जी, वर्तमान जो शिक्षा मंत्री जी हैं, बार बार कहते हैं आचार्य देवो भव, आचार्य देवो भव, और आप देख रहे हैं आचार्य क्या हो रहे हैं। तो क्या उनके पास ऑनलाइन ऑफलाइन क्या हमारे लिए पाँच मिनट नहीं है बात करने के लिए? क्या हम उनसे इतनी सी गुहार नहीं कर सकते? चलिए हमारा रोजगार जा रहा है, जो भी है, क्या हमको वो खुद बता नहीं सकते पाँच मिनट के लिए? ऑनलाइन मिल रहे हैं आजकल, कोरोना ने ये सिस्टम भी बता दिया कि ऑनलाइन मिल रहे हैं, और यहाँ भी जितने फैकल्टी हैं ऑनलाइन यहाँ बैठ कर भी क्लासेज ले रहे हैं। इकतीस तक जब तक हमारी ड्यूटी है हम पूरी निर्वहन कर रहे हैं, यहाँ बैठ कर भी हम वो ड्यूटी निभा रहे हैं। तो क्या उनकी इतनी ड्यूटी नहीं है कि आचार्य देवो भव बोलने के लिए नहीं, क्या वो हमारे को आचार्य देवो भव समझते भी हैं तो क्या हमसे वो पाँच मिनट बात नहीं कर सकते? आज भी हम उनके आवास के सामने बैठे रहे, हमारे सामने वो अंदर गए और वो उन्होंने हमारी तरफ देखा तक नहीं, और साथ में हमको धमकी दे के भगा दिया गया कि आप यहाँ से निकलिए, यहाँ पे आप नहीं मिल सकते हैं, आप नहीं मिल सकते, आप सौ परसेंट नहीं मिल सकते, आप यहाँ रहेंगे तो आपको उठा के ले जाएंगे, आप यहाँ से चलिए। सीधा संदेश हमको ये दिया गया कि आपसे नहीं मिलेंगे।
तो मैम आचार्य देवो भव अगर बोल रहे हैं तो कम से कम मिलना तो पाँच मिनट की हम।
विश्व गुरु की कामना तभी पूरी होगी मैम, सिंपल सी बात है, जब आप गुरुओं को संरक्षित करेंगे। यदि हम ही प्रोटेक्टेड नहीं है, हमारा ही सस्टेनेबिलिटी नहीं है लाइफ का, तो फिर हम आगे क्या सोच सकते हैं। मैं एक सिंपल सी बात बताना चाहता हूँ, TEQIP project जो थर्ड प्रोजेक्ट है उसके अंदर इक्विटी एक्शन प्लान भी है, इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट फ्रेमवर्क भी है, जहां गवर्नमेंट बहुत अच्छे लेवल से काम करना चाहती है। एट द लेवल मतलब इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट पे जो लेवल होता है उस जगह पर वो काम करना चाहती है और वहाँ पर भी हमारा इन्वॉल्वमेंट है, लेकिन आप हमें ही वहाँ से निकाल रहे हैं। मतलब एक कोर जो जिसको बोलते हैं कि ह्यूमन रिसोर्स जो है, जो कि यूटिलाइज करने वाला फिजिकल रिसोर्सेज को, वही यदि वहाँ से निकल गया मार्केट से आपका, तो फिर इंजीनियरिंग कॉलेज में जो भी अपग्रेडेशन होना है या अभी तक जो हुआ है वो वही रह जाएगा, हो सकता है फिर और डिग्रेड भी हो जाए।